नमस्कार। जैसे जैसे शहरीकरण बढ़ रहा है हमारे देश में, ये बड़े बड़े शहर निर्माण हो रहे हैं, उसमें बहुत सारी अच्छी चीज़ों के साथ बहुत सारी चुनौतियों का भी सामना करना पड़ रहा है। एक चुनौती जो उभर के बहुत तेज़ी से हर शहर में सामने आ रही है, वो है यातायात की चुनौती, ट्रैफिक की चुनौती। और ये चुनौती कई जगह पे तो विकराल रूप धारण कर चुकी है और इससे न केवल व्यवस्था में प्रॉब्लम आ रहा है, परंतु पूरे नागरिकों को भी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। हमारा इंदौर ऐसे समस्याओं का सामना ना करे और सुचारू यातायात यहाँ पे सुनिश्चित हो, इसके लिए हमारा पूरा ट्रैफिक विभाग और हमारी पूरी इंदौर पुलिस प्रतिबद्ध है कि हम लोगों की सहायता के साथ एक ऐसी व्यवस्था सुनिश्चित करेंगे जो सुगम भी होगी, सरल भी होगी और खुशनुमा भी होगी। इसके लिए हमने कई प्रयास प्रारंभ किए हैं। सर्वप्रथम हमने इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट जो इंदौर में स्थित है, उसके साथ मिलके एक स्टडी सर्वे करवाया, एक प्रोफेशनल सर्वे करवाया पूरे शहर के यातायात के समस्याओं के संबंध में। इस दल ने न केवल यातायात के पॉइंट्स थे जहाँ पे कंजेशन होता है, जहाँ पे समस्या आती है, उन सभी को सारगर्भित रूप से स्टडी किया, परंतु एक रिपोर्ट भी हमें उन्होंने इस स्टडी के बाद सबमिट करी है। इस रिपोर्ट में उन्होंने समस्याओं को का समाधान हेतु तीन वर्गों में रिपोर्ट दी है, तीन समय टाइम फ्रेम में। एक को ये बोलते हैं शॉर्ट टर्म, एक मिडिल टर्म, एक लॉन्ग टर्म। शॉर्ट टर्म मतलब ऑपरेशनल, जो हम जल्द में लागू कर सकते हैं, एंड जो मिडिल टर्म है सोल्यूशन का समाधान, वो है जिसको वो बोलते हैं टैक्टिकल, एंड लॉन्ग टर्म वाले जो हैं वो हैं स्ट्रेटेजिक। तो ये तीनों जो तरीके हैं उनको हम अपनाएंगे। कुछ पुलिस विभाग से संबंधित हैं, क्योंकि यातायात की समस्या एक मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच से ही सॉल्व हो सकती है, तो अन्य विभागों का भी योगदान बहुत ज़रूरी है। तो हम लोग ने ये निर्णय लिया है कि इसमें से जो शॉर्ट टर्म उपाय हैं और जो मीडियम टर्म उपाय हैं जो पुलिस से संबंधित हैं और जो पुलिस डुएबल पॉइंट्स हैं जिनको लागू कर सकती है, उनको हम पहले चरण में टेकअप करेंगे। बाकी जो विभाग हैं, बाकी जो संस्थाएं हैं जो इससे जुड़ी हैं इस, इस समस्या से, उनको जो फाइंडिंग्स हैं आईआईएम की स्टडी की, उनको हम फॉरवर्ड करेंगे ताकि वो विभाग भी उस पर कार्रवाई करे और एक सुगम यातायात की पहल हो। ये तो हमारी एक उद्देश्य है। इसके अंतर्गत हमने कार्रवाई ऑलरेडी स्टार्ट कर दी है और इसका रिजल्ट आपको ऑलरेडी दिख रहा होगा। इंदौर की सड़कों पे हमारे बिजी जो चौराहे हैं उसमें चौड़ीकरण हो रहा है, लेफ्ट टर्न सुगम बनाने का प्रयास किया जा रहा है। तो ये सब ऑलरेडी चालू हो चुके हैं। आगे भी आने वाले समय में इस रिपोर्ट अनुसार हम अपना प्रयास निरंतर जारी रखेंगे। इन्होंने ये भी बताया है, वैसे ट्रैफिक के संबंध में तीन ई जो बोलते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इन्फोर्समेंट एक होता है, एक है एजुकेशन और एक होता है इंजीनियरिंग। पर हमने इस रिपोर्ट में दो ई और जोड़े हैं, एक है इमरजेंसी और एक है इन्वायरमेंट। तो इस संबंध में भी हम कार्रवाई करेंगे और ताकि ये पांच ई मिलके इंदौर के यातायात को सुगम बना सकें।
दूसरी बात यह है, हमने कुछ एक्सपर्ट एजेंसी से भी टाई अप किया है, उनके साथ मिलके हम कुछ प्रयोग इंदौर की सड़कों पर जल्द उतारेंगे। उनमें से पहला प्रयोग यह है कि हमारे जो ट्रैफिक बल है, जो 450 से अधिक हैं अभी जो तैनात हैं, उनको प्राइवेट सेक्टर के जो एक्सपर्ट्स हैं उनके माध्यम से ट्रेनिंग दी जाएगी। और इस ट्रेनिंग के बाद उनको एक तो पुलिसिंग का पर्सपेक्टिव होता है, एक नॉन पुलिसिंग का पर्सपेक्टिव जो है ट्रैफिक मैनेजमेंट का, वो भी उनको मिलेगा, ताकि हमारा बल जो तैनात है इस फील्ड में और कार्य कर रहा है वो उनकी क्षमता में और विकास हो। ये तो एक है जो हम जल्द टेकअप करेंगे। उसके साथ साथ पुलिस की ब्रांडिंग, जो कई बार आप लोग देखते हो चौराहे पे ट्रैफिक के संबंध में कुछ निर्देश, कुछ जागरूकता के स्लोगन्स कुछ संस्थाओं द्वारा स्पॉन्सर किए जाते हैं, वो प्रॉपरली पहुँचें, अच्छे से उनका डिस्प्ले हो, एक विधिवत प्रारूप में वो हो, ये भी हम जल्द लेने वाले हैं अगले चरण में, जो मैंने जैसे बताया नए प्रयोग में। एक और प्रयोग जो जल्द हम सुनिश्चित करेंगे वो है खुशनुमा सड़क, जिसको हमने बोला है। ये पॉजिटिव कॉनोटेशन है, पहले होता था no tolerance, no tolerance negative है, एक खुशनुमा, एक आनंद मार्ग, ये एक पॉजिटिव कॉनोटेशन के साथ हम आगे बढ़ेंगे। हमने पहला जो रोड चुना है वो है पलासिया चौराहे से रीगल चौराहा, एक बिजी मार्ग एमजी रोड। इसमें पहले चरण में जितनी भी पार्किंग की प्रॉब्लम्स हैं, जो रोड पे पार्किंग हो रही है, जो प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, उनको हम थ्रू वॉलंटियर्स, थ्रू एजेंसीज जो हमारे साथ जुड़ेंगी, थ्रू एनजीओज, उनका हम प्रयास करेंगे कि उनको समझाइश दी जाए। कई संस्थाओं ने गार्ड्स हायर किए गए हैं, उन गार्ड्स को ट्रेन किया जाए कि कैसे प्रॉपर ट्रैफिक पार्किंग की जाए। वैले पार्किंग एक सिस्टम है जो कुछ संस्थाएं चला रही हैं इस मार्ग में, इस वैले पार्किंग को हम आगे बढ़ाएंगे और संस्थाओं को भी प्रेरित करेंगे कि वैले पार्किंग स्टार्ट करें ताकि वो वाहन रोड पे ना खड़ा हो और उचित स्थान पे खड़ा हो और लोगों को ट्रैफिक में, ड्राइविंग में असुविधा ना हो। इसके साथ साथ सीट बेल्ट लगाना, हेलमेट पहनना, पहले चरण में only through inspiration, only through motivation and only through education and awareness हम करेंगे। uh, लोगों को मॉक टिकट भी दी जाएगी कि अगर आपने ये ट्रैफिक वायलेशन किया है तो ये है मॉक टिकट, अगली बार अगर आप ऐसे करोगे तो शायद आपको रियल टिकट मिल जाए। तो इस प्रकार से एक एजुकेशन एंड प्रेरणा का अभियान चलाया जाएगा इस मार्ग पे। और उसके बाद जब वो समय समाप्त होगा हम इन्फोर्समेंट पे भी आएंगे। अगर उसके बावजूद भी लोग आ, कुछ लोग हैं जो नहीं हमारा सहयोग करके बेटर रोड बनाने का प्रयास हमारे साथ प्रयास कर रहे, तो इन्फोर्समेंट का पार्ट भी आएगा। तो हमारे को लगता है कि इंदौर की जनता इतनी जागरूक है, इतनी संवेदनशील है और इतनी जानदार है कि वो हमारे प्रयोग को पूरी तरह से सहयोग करेगी और इस मार्ग को तो सर्वप्रथम एक खुशनुमा मार्ग बनाएगी। और ये हमारा प्रयोग सफल हुआ तो हम उसको अन्य सेगमेंट्स में भी ले जाएंगे। हमारा ऐसा विचार है कि पलासिया से लेफ्ट अगर आप जाइए चौराहे से तो विजयनगर आएगा, वहाँ से अगर राइट जाइए तो भंवरकुआं साइड जाएंगे, तो इस साइड भी हम स्प्रेड करेंगे इस रोड के कॉन्सेप्ट को। ये हमारी एक और पहल है जो जल्द आने वाली है। उसके बाद एक चीज़ होती है लेफ्ट फ्री लेफ्ट टर्न। अक्सर देखा गया है क्योंकि रोड की साइज़ भी शायद छोटी होगी, कई जगह पे, कई जगह पे जागरूकता की भी कमी होगी, कई जगह पे लोगों को ज़्यादा जल्दी भी रहती है, वो लोग लेफ़्ट साइड में कि सीधा जाना है पर लेफ़्ट साइड की उसको ब्लॉक कर देते हैं, क्लॉक कर देते हैं, as a result traffic congestion हो जाता है। तो हम ये भी प्रेरणा देंगे लोगों को कि left turn is a life saver turn. अगर एक एम्बुलेंस निकले एक चौराहे से और पूरे शहर में घूमे तो उसको लेफ्ट टर्न बिल्कुल फ्री मिलना चाहिए बिना किसी व्यवधान के। तो as a emergency lane, as a life saver lane, green lane, आप उसको कोई भी नाम दो, हम मुख्य चौराहों पे इसको पहले लागू करेंगे। तो इसलिए हम लेफ्ट टर्न अभी से उसका चौड़ीकरण हो रहा है, थोड़े बैरियर्स एंड थोड़े स्टॉपर से सेपरेशन हो रहा है, ताकि वो जब लेन का कॉन्सेप्ट आएगा तो लोग उसको ईजिली फॉलो कर सकें। ये बहुत अच्छी एक पहल होगी। I think पूरे देश में इसकी पहल नहीं हुई है। हम पूरे इंदौर में we pride ourselves that हम नंबर वन हैं क्लीनलीनेस में, हम नंबर वन हैं बहुत चीज़ों में। इसमें भी अगर हम नंबर वन हों, the first city in India to have a free left lane जहाँ पे आपको कभी कंजेशन ना मिले, I think ये प्राइड की बात है हमारे लिए भी, आपके लिए भी, पूरे शहर के लिए भी और पूरे देश के लिए भी। और एज अ रिजल्ट ये तभी होगा जब लोग हमारे साथ जुड़ेंगे और अपना दायित्व निभाएंगे, and then we can put it in place. धीरे धीरे करके, जैसे एक मंशा है कि इंदौर को हर चीज़ में हम नंबर वन बनाना चाहते हैं, ट्रैफिक में भी हम नंबर वन बना पाएंगे, बट ये छोटे छोटे कदम हम लेंगे तब जाके वो पूरा हमारा उद्देश्य सफल हो पाएगा। वैसे तो रोड सेफ्टी में हम ऑलरेडी नंबर वन हैं। हमें पिछले साल भारत सरकार का ट्रैफिक पुलिस इंदौर को मिला था इसका पुरस्कार। इस वर्ष भी हमें उम्मीद है कि हम इसका पुरस्कार जीतेंगे। बट ये जो छोटे कदम मैंने बताए हैं उससे हमारी शहर का वातावरण भी बेहतर होगा, हमारे शहर की लोगों की यातायात की समस्या का भी समाधान होगा, और एक ऐसी कदम बढ़ाते बढ़ाते हम एक दिन शायद ये बोल पाएँ कि हमारा शहर इस देश में ट्रैफिक में भी नंबर वन है। ये हमारा सबका उद्देश्य है जिससे हम चल रहे हैं, और मेरे को अपेक्षा है कि हमारे इंदौर के नागरिक पूरा सहयोग हमारे साथ करेंगे, हमारी पॉजिटिव इंटेंट को सपोर्ट करेंगे और एक नंबर वन ट्रैफिक इंदौर का हमारा सपना, आपका सपना को पूरा करेंगे। धन्यवाद।